नमस्कार दोस्तों, सभी मित्रों का फिर से हमारे YouTube channel dksaini study point में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, जिन जिन अभ्यर्थियों ने पीटीटी की एग्ज़ाम दी थी उन सभी के लिए एक और न्यूज़ यहाँ पर जो है निकल कर सामने आ गई है। आप सभी के लिए बड़ी खुशखबरी है। जिन भी विद्यार्थियों के आवेदन फॉर्म में जो आपने पीटीटी का फॉर्म भरा था, यदि उसके अंदर किसी भी प्रकार की कोई गलती है, इससे संबंधित पहले भी अपडेट आ चुका था, लेकिन दोस्तों अब बहुत सारे विद्यार्थियों के नाम में या फिर उनके माता पिता के नाम में यदि मिस्टेक हो गई है तो भी आप दोस्तों यहाँ पर चेंज करवा सकते हैं। लेकिन उसकी भी एक शर्त यहाँ पर रखी गई है। वो क्या शर्त है, क्या अपडेट है, क्या न्यूज़ आई है, आप सभी के लिए इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने जा रहा हूँ। वीडियो को कंप्लीट देखना और जो भी हमारे चैनल पर पहली बार हैं या इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल से डायरेक्ट जुड़ने के लिए सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि ऐसी जो अपडेट होती है वो हम हमारे चैनल पर लाते रहते हैं। दोस्तों आगे भी आपको कट ऑफ से संबंधित, रिजल्ट से संबंधित और काउंसलिंग से संबंधित और कॉलेज किस प्रकार से सेलेक्ट करनी है, A to Z पूरी जानकारी इस चैनल पर मिलने वाली है। तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। वीडियो के नीचे सब्सक्राइब का बटन है उसको दबा लेना और नोटिफिकेशन बेल को जरूर ऑन कर लेना। तो दोस्तों परिवर्तन संबंधित जो सूचना है वो क्या ही है, यहाँ पर देखिए। कार्यालय समन्वयक पीटीटी 2024 वर्धमान महावीर खुला विश्वविद्यालय कोटा कार्यालय आदेश यहाँ पर जारी हो चुका है और ये है आदेश। आदेश क्या है वो आप यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है। इस कार्यालय के आदेश क्रमांक 23 तारीख को भी अपडेट आई थी, उसके ऊपर मैंने वीडियो बना दिया था, वो भी ये संशोधन से संबंधित थी। यदि आपके आवेदन फॉर्म में किसी प्रकार की त्रुटि रह गई थी तो उसको यहाँ पर चेंज करवाने से संबंधित अपडेट आया था। तो उसी के क्रम में यहाँ पर जो है अब बहुत सारे विद्यार्थियों के यदि नाम में या माता पिता के नाम में मिस्टेक है तो छोटा सा संशोधन आप कर सकते हैं, लेकिन वो किस प्रकार से होगा, आपके जो मूल दस्तावेज है, जो 10वीं कक्षा या 12वीं कक्षा मार्कशीट या सर्टिफिकेट या अन्य कोई सरकारी दस्तावेजों के आधार पर आप अपना जो नाम वगैरह जो चाहे वो चेंज करवा सकते हैं। जैसे कि 10वीं की मार्कशीट जो है उसके अंदर जो नाम है उस आधार पर, या फिर 12वीं की मार्कशीट के नाम के आधार पर, या फिर अन्य कोई सरकारी डॉक्यूमेंट्स के आधार पर जो है आप अपना नाम, अपने माता पिता का जो नाम है वो चेंज यहाँ पर करवा सकते हैं। उक्त नामों में पूर्ण रूप से परिवर्तन मान्य नहीं होंगे। पूर्ण रूप से जो परिवर्तन है वो यहाँ पर मान्य नहीं होंगे। फोटो एवं हस्ताक्षर में परिवर्तन केवल दोनों जगह फोटो या फिर दोनों जगह हस्ताक्षर यदि अपलोड हो गए हैं तो उसी स्थिति में यहाँ पर मान्य होने वाले हैं। लास्ट डेट कितनी है, 29 तारीख। 29 जून तक आप अपना जो भी यहाँ पर त्रुटि वगैरह है सबका सुधार कर सकते हैं। यहाँ पर डेट और आ चुकी है। इसका मतलब ये है कि अब आपका जो पीटीटी का रिजल्ट है वो जून जुलाई के महीने में ही आने वाला है। जून में तो आपका पीटीटी का रिजल्ट नहीं आ सकता, अब जुलाई के महीने में आपका पीटीटी का रिजल्ट आ सकता है। तो आप अभी से जुड़ जाइए चैनल से, जैसे रिजल्ट आएगा तुरंत आपको सूचित कर दिया जाएगा। यदि आपके फॉर्म में किसी भी प्रकार की गलती है तो आप एक बार चेक ज़रूर कर लीजिए, बारीकी से यहाँ पर चेक कर लेना, नहीं तो आपको एडमिशन के दौरान जो है प्रॉब्लम का सामना जो है करना पड़ सकता है। वीडियो कैसी लगी, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।